Everyone, welcome back to my YouTube channel. So जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आज हमारा MOCK TEST-5 है जिसमें हम जीएस का मॉक टेस्ट देंगे। एंड उससे पहले आपको एक और बात बतानी है कि अब संडे आने वाला है, जैसे कि परसों संडे है और आपको पता है संडे को हमारा क्या होता है, हमारा होता है फुल मॉक टेस्ट, ठीक है ना। फुल मॉक टेस्ट किसका, VLW का। अभी तक हमने दो मॉक टेस्ट ले लिए हैं फुल, एंड जो संडे को है ये हमारा थर्ड मॉक टेस्ट है। तो कल कोई लेक्चर नहीं होगा, आप लोगों ने क्या करना है, कल पूरा दिन रिवाइज करना है एंड संडे का वो मॉक टेस्ट आपको ज़रूर देना है, ठीक है जी। ये तो एक होगी हमारी इन्फॉर्मेशन जो कि मुझे आपको देनी थी। एंड सेकंड, आपको ये जो आज मैंने पेज लाया है, आप सोच रहे होंगे कि स्टार्टिंग में मैथ्स का पेज, तो ये किसी बच्चे की क्वेरी आई थी तो हमने सोचा ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है तो हम इसको यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। मैंने आपको पढ़ाया था पार्टनरशिप, बिजनेसशिप एंड पार्टनरशिप पढ़ाया था मैंने आपको। अगर आप सब ने मेरा वो लेक्चर देखा है तो आपको ये क्वेश्चन काफ़ी ईजी तरीके से निकल जाना चाहिए था, पर चलो जिसने नहीं देखा तो कोई मसला नहीं, हम यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए क्या है इस क्वेश्चन में, हम देखते हैं इसका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है, that is 4 month. But हम इसको सॉल्व करने का कोशिश करते हैं। ए ने इन्वेस्ट किया 40,000, ठीक है, बिजनेस में। उसे कुछ महीने के बाद, हमें यहाँ पे मंथ दिए नहीं है, ठीक है ना, तो हमें क्या करना है, अज्यूम करना है। तो कुछ महीने के बाद बी ने ज्वाइन किया, बी ने ज्वाइन किया तो उसने 60,000 दिए। At the end of the the total profit, जब साल का ख़त्म हो जाता है, एंड हो जाता है, तो टोटल प्रॉफिट कितना होता है, टोटल प्रॉफिट होता है one is to two ratio में। अब बताना है कि बी ने कितने टाइम के बाद ज्वाइन किया, तो हमें वो बताना है। चलिए इसको करने की ट्राई करते हैं। देखिए क्या होता है, हमें ए रेशियो बी दो रेशियो में दिया है, तो हमने क्या करना है, 40,000 है यहाँ पे और यहाँ पे कितना है, 60,000 है, दो रेशियो हो गई। हाँ जी बिल्कुल। आगे हमने क्या करना है, हमने मान लिया कि टोटल मंथ कितने थे, मतलब आपको तो पता ही है एक साल में कितने महीने होते हैं, 12 महीने होते हैं। तो ए ने जब काम शुरू किया इसने तो स्टार्टिंग से ही किया होगा, यानी कि इसने पूरे 12 महीने काम, 12 महीने जो है पैसे जमा किए होंगे, बट बी ने जो है कुछ टाइम के बाद पैसे जमा किए, तो हम क्या मान लेंगे, 12 माइनस एक्स, ठीक है, 12 माइनस एक्स हम इसको मान लेंगे, ठीक है ना। एक साल में कितने महीने होते हैं, 12 महीने होते हैं ना। तो ए ने जब स्टार्टिंग से ही किया है तो ए को कितने पूरे 12 महीने लगे, बट बी ने जो है पूरे 12 महीने नहीं जमा किए हैं। बी ने क्या किया है, बी ने कुछ टाइम के बाद किया है और वो हमें टाइम नहीं पता है, हम क्या कर लेंगे, माइनस एक्स कर लेंगे, ठीक है, माइनस एक्स, एक्स कर लेंगे। अब देखिए अब हमने क्या करा, इक्वेशन बनानी है। अब हमने कैसे इक्वेशन बनानी है, हमने बनानी है 40,000 मल्टीप्लाई कैसे करना है, 12 से करना है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा 60,000 मल्टीप्लाई कैसे करना है, 12 माइनस एक्स से। तो रेशियो हमें किसमें दिया है, 1/2 में, ठीक है। इस तरीके की रेशियो दे दिया तो हमने ऐसे कर लिया। ओके जी, चलिए 0 0 सारे कैंसिल हो गए, सिक्स वन ज़ा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो गया, ठीक है। क्या बचा हमारे पास, फोर टू ज़ा एट, नीचे क्या है, twelve minus x equal to one by two, eight two ज़ा सिक्सटीन, यहाँ पे क्या है, ट्वेल्व माइनस एक्स है, तो ट्वेल्व जब इधर आ जाएगा तो कितना आ जाएगा, 4 मंथ आ जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी 4 मंथ, तो यानी कि हमारा आंसर आ जाएगा 4।
ठीक है, तो इस तरीके से इसको निकालना था, काफ़ी आसान था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही है। आप लोगों ने अगर समझ आ गई होगी, आप लोगों ने निकाल दिया होगा। Option B is the correct option. ठीक है, चलिए आते हैं अपने मॉक टेस्ट के ऊपर। आ जाते हैं अब अपने मॉक टेस्ट के ऊपर, जिसका आज हमें करना है सॉल्यूशन। तो <clears throat> चलिए स्टार्ट करते हैं, हमारा मॉक टेस्ट फाइव है ये। चलिए स्टार्ट करें। चलिए okay, who released the food safety index? कौन इनमें से फूड सेफ्टी इंडेक्स को रिलीज करता है? अभी 2023 में रिलीज हुआ है फूड सेफ्टी इंडेक्स, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप सबको ये पता होना चाहिए, ठीक है ना। चलिए, कौन करता है? F S S A I करते हैं, एफ ए ओ करता है, डब्ल्यू एच ओ करता है, या इनमें से कोई भी नहीं करता है? तो बताना है आपने कौन करता है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, इसका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। Which city is known as the city of literature? ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये अभी न्यूज़ में भी था, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। पहले आपको इसका आंसर बताना है, कोझिकोडे, वाराणसी, भोपाल या फिर पटना। कौन सी सिटी को सिटी ऑफ लिटरेचर कहा गया है? अभी ये रिसेंटली हुआ है, ठीक है, अभी कुछ दिन पहले ही हुआ है, तो ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, इसलिए मैंने आपके लिए क्वेश्चन लाया। तो सिटी ऑफ लिटरेचर किसको कहा गया है? ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है, कोझिकोडे। ये कहाँ पे है? केरला में, ठीक है। यूनेस्को की क्रिएटिव लिस्ट निकलती है ना, यूनेस्को की क्रिएटिव लिस्ट निकलती है। तो अभी क्या हुआ है, अभी इन्होंने अभी इन्होंने सिटी ऑफ लिटरेचर किसको कहा है? इन्होंने सिटी ऑफ लिटरेचर कहा है कोझिकोडे को, जो कि कहाँ पे है? जो कि यह हमारे हमारे यहाँ पे है, केरला में, ठीक है। क्रिएटिव सिटी, यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी। अब उसके बाद क्या होता है? अच्छा, अगर आपसे पूछे कि, एक सेकेंड, हम यहाँ पे थोड़ा सा इरेज करके यहाँ पे लिखते हैं। अगर आपसे पूछे कि फर्स्ट मलयालम, क्योंकि ये इसी से रिलेटेड है, कोझिकोडे को इसलिए लिटरेरी ट्रेडिशन इसलिए बोला गया है क्योंकि फर्स्ट मलयालम जो नॉवल है उसका नाम भी अगर आपसे पूछे तो आप बता सकते हैं क्या है वो? कुंडा कुंडा लथा, कुंडा लथा, कुंडा लथा, ठीक है, कुंडा लथा है फर्स्ट नॉवल वहाँ पे, जो कब बनी थी? 1887 में बनी थी। अगर आपसे इसका ऑथर है वो पूछे तो आपने आपने बोलना है उसका नाम है अप्पू नेदू गड़ी, ठीक है, अप्पू नेदू गड़ी। कुंडालथा, कुंडालथा फर्स्ट कौन है? मलयालम नॉवल है। तो यहीं पे आपको याद करके जाना है, फर्स्ट मलयालम नॉवल जो है वो कौन सी है? कुंडालथा है, ठीक है। उसके बाद काफ़ी सारी नॉवेल्स लिखी गई। इस सिटी को इसलिए बोला जाता है क्योंकि इस सिटी ने काफ़ी सारी फिल्म्स, थिएटर प्रोफेशनल्स काफ़ी सारे जो है यहाँ पे उभर के आए हैं, इसलिए इसको सिटी ऑफ लिटरेचर कहा गया है। किसको? कोझिकोडे को। कोझिकोडे कहाँ पे है? केरला में है। तो हमारा ऑप्शन है ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अभी जो यूनेस्को क्रिएटिव मीटिंग हुई थी, ठीक है ना, यूनेस्को क्रिएटिव जो मीटिंग हुई थी 2023 में, उसमें जो है ये इसको बोला गया था। अब 2024 में आपको पूछेंगे कि 2024 में यूनेस्को की क्रिएटिव मीटिंग कहाँ पे होने वाली है। यूनेस्को जो है क्रिएटिव मीटिंग कहाँ पे होने वाली है, तो 2024 में होने वाली है वो ब्रागा पुर्तगाल में, ये आपसे पूछा जाएगा, ठीक है ना, ब्रागा पुर्तगाल में होने वाली है। तो ये काफ़ी आसान है, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अच्छा, apart from these these things also Srinagar के इम्पॉर्टेंट है। श्रीनगर को क्रिएटिव सिटी किसके लिए बोला गया? क्राफ्ट, फॉक एंड आर्ट्स के लिए, ठीक है। चेन्नई को किसके लिए बोला गया है? चेन्नई को म्यूजिक के लिए बोला गया है। तो अभी जो रिसेंटली ऐड की गई है वो एक कोझिकोडे है एंड सेकंड वाली भी एक और है, वो मैंने क्वेश्चन आपके लिए लाया हुआ है जिससे आपको पता चल जाएगा। देखिए मैंने बताया कोझिकोडे क्या है, अच्छा ठीक है, कोझिकोडे केरला में यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ में इसको ऐड ऑन किया गया। अब क्वेश्चन नंबर थ्री हमसे पूछ रहा है which city is known as the city of music. ये भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि अभी रिसेंटली न्यूज़ में है एंड हमसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सिटी ऑफ म्यूजिक कौन सी है, सिटी ऑफ जैसे हमसे पूछा जाता है थंडरबोल्ट कौन सी है, तो ये वाली भी चीज़ें हमसे पूछी जाएंगी। ग्वालियर है, हैदराबाद है, अहमदाबाद है, या इनमें से कोई भी नहीं है। ओके, जल्दी बताइए। सो इसका आंसर है option number A, that is Gwalior. Gwalior जो है वो क्या है? सिटी ऑफ म्यूजिक है, सिटी ऑफ म्यूजिक। ओके, तो आपको इसको याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। Gwalior is known as the city of music, काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपने ये वाला क्वेश्चन भी। ओके, चलिए नेक्स्ट है हमारा question number four. One Nation, One Registration is launched by National Commission for Women, National Medical Commission, National Health Commission या नन ऑफ द अबव। अब बताना है वन नेशन वन रजिस्ट्रेशन। अभी था one nation one election news में था, वैसे ही सेम है वन नेशन वन रजिस्ट्रेशन। तो वन नेशन वन रजिस्ट्रेशन जो है वो किस लिए न्यूज़ में है और वो किसने करवाया है वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर, ये वाला क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो आपको पता होना चाहिए कि वन नेशन वन रजिस्ट्रेशन किससे रिलेट करता है एंड ये क्यों न्यूज़ में है, ये भी आपको पता होना चाहिए। One nation one registration, one nation one registration किससे रिलेट करता है, कौन सी कमेटी ने इसे अपॉइंट किया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छा चलिए हमें बता देते हैं, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। तो जिसको आता था बहुत अच्छी बात है और जिसको नहीं आता था तो कोई नहीं, हमने आपको बता दिया। एग्जाम में इसको गलत मत करके आइएगा, ये है option number B, national medical commission ने अपॉइंट किया था one nation one registration, national medical commission ने। अब इन्होंने ये क्यों लॉन्च किया है? ताकि वो जो डुप्लीकेशन ऑफ मेडिकल सर्टिफिकेट्स बनाते हैं ना कि भाई हम डॉक्टर हैं, डुप्लीकेट जो डॉक्टर्स बनते हैं, उसके लिए ये लॉन्च किया गया है वन नेशन वन रजिस्ट्रेशन। अब क्या होगा, एक एक्सेस दिया जाएगा कि सारे जो फिजिशियन हैं उनको जो है रजिस्टर करना पड़ेगा अपने आप को गवर्नमेंट वेबसाइट जो होती है वहाँ पे, तो इसीलिए ताकि डुप्लीकेशन जो सर्टिफिकेट्स बनाते हैं उनका खात्मा हो सके, ठीक है। तो one nation one registration national medical commission ने लॉन्च किया, ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही हो जाता है। काफ़ी आसान था। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव। अब देखिए, which amendment of the constitution of Jammu and Kashmir replace Sadar Riyasat by governor? सदर रियासत जो है उसको, सदर रियासत को गवर्नर से कौन सी अमेंडमेंट के द्वारा जो है रिप्लेस कर दिया गया था? जल्दी बताइए। अच्छा, twentieth amendment nineteen eighty seven, twelfth amendment nineteen seventy five, sixth amendment act nineteen sixty five and twenty nine amendment act two thousand and two. इसके बाद हम एंड में एक दो करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर बताइए। ओके, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है the tomb Ziyarat Baba Haider Rishi is situated on which of the following district of Jammu and Kashmir? Ganderbal, Ramban, Shopian या अनंतनाग? कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है जियारत बाबा हैदर ऋषि? कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? गांदरबल में, रामबन में, शोपियान में या फिर अनंतनाग में? जियारत बाबा हैदर ऋषि, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number D, that is Anantnag में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Maleshwar temple in Pahalgam is devoted to which Hindu god? Kali, Shiva, Krishna या फिर विष्णु? जो मलेश्वरी टेंपल है वो किस हिंदू गॉड को डेडिकेट किया गया है? काली, शिवा, कृष्णा या फिर विष्णु? इसका आंसर है option number B, that is Shiva, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आ जाता है Amar palace. The residential palace of Amar Singh has been converted into museum. उसको म्यूजियम में कन्वर्ट किया गया है। उस म्यूजियम को किसने इनॉग्रेट किया था? प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी जी ने, प्रेसिडेंट फखरुद्दीन अली अहमद ने, governor of Jammu and Kashmir ने, या CM of Jammu and Kashmir जो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला थे? इसका आंसर क्या होगा?
इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी जी ने उसे इनॉग्रेट किया था। चलिए नेक्स्ट आ जाता है द नेम गौरी मर्ग, गुलमर्ग को पहले गौरी मर्ग बोला गया था, वो किसने चेंज किया? अकबर ने, जहांगीर ने, यूसुफ शाह चक ने या फिर जैनुल अब्दीन ने? तो इनमें से किसने जो है नेम को चेंज किया है? सो, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number C, that is Yusuf Shah Chak ने गौरी मर्ग का नाम चेंज करके गुलमर्ग रखा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। In Feb 2022 Bagh Bahu get musical fountain and light and sound show. It was inaugurated by Lieutenant Governor Jammu and Kashmir के मनोज सिन्हा ने या प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने या फिर यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह ने या फिर इनमें से किसी ने भी नहीं। जो म्यूजिकल फाउंटेन शो होता है बागे बहु में वो किसने इनॉग्रेट किया था? इनॉग्रेशन जो है वो किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है, इन्होंने किया था मनोज सिन्हा जी ने। चलिए नेक्स्ट जाते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। Who among the following district in Jammu and Kashmir the birthplace of Basohli art painting? Basohli art painting का बर्थ प्लेस कहाँ है? रियासी, कठुआ, सांबा या फिर रामबन? कहाँ पे है बसोली आर्ट पेंटिंग का बर्थ प्लेस? जल्दी बताइए। इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी है। एक चीज और आपको बता देती हूँ, ठीक है ना, इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी है। इलेवेंथ क्वेश्चन हमने छोड़ा, आगे हम जाते हैं। आ, आपको मैंने यूनेस्को जो आर्ट एंड क्राफ्ट है उसके बारे में कुछ चीज़ें इन्फॉर्मेशन बतानी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए यूनेस्को क्रिएटिव मीटिंग जो है ना, एक सेकेंड, यूनेस्को क्रिएटिव मीटिंग जो है वो 2004 में एस्टैब्लिश हुई थी, जिसमें 350 ऑल ओवर द वर्ल्ड जितने भी सिटीज़ हैं उन्हें एड ऑन किया गया। अब ये क्या करते हैं, इनकी कैटेगरीज होती है कुछ कि उनको किसमें यूनेस्को जो है क्रिएटिविटी जिसमें दिख रही है, कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे वो क्रिएटिविटी का, काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, तो वो उसमें कैटेगराइज करते हैं। जैसे क्राफ्ट में करते हैं, फोक आर्ट में कर, आर्ट में करते हैं, मीडिया में भी करते हैं, फिल्म्स में भी करते हैं, डिज़ाइन में भी करते हैं, गैस्ट्रोनॉमी में करते हैं, लिटरेचर में करते हैं एंड म्यूज़िक में भी करते हैं। तो आपको इनके पता होना चाहिए बेसिक इन्फॉर्मेशन अबाउट यूनेस्को, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको इसके बारे में पता होनी चाहिए, ठीक है ना। और ये क्या करती हैं यूनेस्को जो क्रिएटिव सिटीज़, ये क्या करेंगी फिर उनको और ज़्यादा प्रमोट करेगी, अर्बन प्लानिंग करेगी, ताकि जो है और अच्छे से वो आर्ट एंड कल्चर फ्लरिश हो सके, ठीक है। चलिए 11 हो गया, नेक्स्ट मूव करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 12 पे। चलिए, which king Has changed the name of Rajouri to Rampur in the UT of Jammu and Kashmir? Maharaja Gulab Singh, Maharaja Hari Singh, Maharaja Pratap Singh या महाराजा भीम सिंह? तो इनमें से किसने रजौरी का जो नेम है वो चेंज करके रामपुर रख दिया था? क्या है इसका आंसर? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है, इसको याद रखना। नेक्स्ट आ जाता है question number 13। In which year Samba region came under the supremacy of Jammu and Kashmir during the period of Haridev? Samba जो है supremacy of Jammu and Kashmir में कब आया था? During the period of Haridev कब आया था? क्या वो 1899 में आए थे, 1816 में आए थे, 1876 में आए थे या 1929 में आए थे? सो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पे। मियाँ हथो गवर्नर राजौरी फ्रॉम 1846 से कब तक थे? 1852, 1850, 1889 या 1856 कब तक थे? 1846 से लेके कब तक वो गवर्नर थे? वो थे 1856 तक। नेक्स्ट आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे। Trikuta hill famous shrine Vaishno Devi on which part of Himalaya? कौन से पार्ट ऑफ हिमालय में है? मिडिल में है, आउटर में है, ग्रेटर में है या not a part of Himalaya? Trikuta hills ये फेमस श्राइन है वैष्णो देवी की, ये जो है ये कौन से हिमालय के पार्ट में आती है? जल्दी बताइए। ये वाला क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। ये आ जाती है मिडिल हिमालयाज में, ठीक है, मिडिल हिमालयाज में आती है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। तो बस यहाँ पे हमारे 15 क्वेश्चन जो है वो खत्म हो जाते हैं एंड होपफुली आप सबका स्कोर 15 आउट ऑफ 15 ही रहा होगा। ऐसे डेली बेसिस पे हमारे जो एमसीक्यूज़ हैं वो आपको मिलते जाते हैं। आप जो चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, ये एक तरीके से आप लोगों का गुरु दक्षिणा होगी मेरे लिए, ठीक है। आप लोगों ने क्या करना है, चैनल को सिर्फ सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, ठीक है जी। एंड आपने एक चीज़ याद रखनी है कि क्या है भाई, हमारा जो है संडे को होने वाला है धमाकेदार टेस्ट, ठीक है। मॉक टेस्ट 3 रहेगा, फुल मॉक टेस्ट, जैसे कि अभी तक हमारे 2 मॉक टेस्ट हो गए हैं, उन पे जो हमारे व्यूज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे आए हैं, इसीलिए उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट कर दिया है। अब मैं क्या कर रही हूँ, थर्ड मॉक टेस्ट भी आपके लिए लेके आ रही हूँ। आप लोगों ने क्या करना है, वैसे ही जैसे आपने बाकी वीडियोज़ में इतना अपना प्यार दिखाया है, इन सब में भी दिखाइए। तो मॉक टेस्ट सेकंड आपका third sorry third mock test आपका होने वाला है संडे को, यानी कि परसों मैंने आपका मॉक टेस्ट बना लिया है। आप लोगों को वो संडे को मिल जाएगा। आप लोगों ने क्या करना है, तब तक के लिए अच्छे से रिवीजन करना है। कल आपके लिए कोई भी वीडियो नहीं आएगा, आप लोगों ने सब रिवीजन करना है ताकि हम जो है अपना संडे को टेक्स्ट टेस्ट जो है काफ़ी बेहतर तरीके से दे पाए। सो बस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी तब तक अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहिए एंड जो नया है चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। Thank you and bye bye.